हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय पर्यावरण अध्ययन कक्षा तीन सप्ताह तेईस की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों पाठ सत्रह भाग छः भाग ब चिट्ठी आई है। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों पहला प्रश्न है, रिक्त स्थान भरिए। सभी पत्रों पर डाक टिकट प्रयुक्त किया जाता होती है। डाक टिकट यह पता लगाने के लिए कि उन्हें भेजने में कितना खर्च आता है। डाक संचार का सबसे सस्ता साधन क्या है बच्चों? तो डाक संचार का सबसे सस्ता साधन है पोस्ट कार्ड का एक पूर्ण रूप postal index number, postal index number है। पी आई एन का बच्चों एक पूर्ण रूप पोस्टल इंडेक्स नंबर है। मेरे घर के पते का पिन कोड, बच्चों पिन कोड हमेशा छः अंकों का होता है, तो मैंने मेरे घर का पिन कोड लिखा है। आप सभी अपने अपने घर का पिन कोड यहाँ लिखें। मेरे पिताजी का फ़ोन नंबर, आप सभी अपने पिताजी का फ़ोन नंबर भी यहाँ लिखें। अगला है बच्चों प्रश्न दो, लॉकडाउन के दौरान अपनी दिनचर्या का वर्णन करते हुए अपने मित्र को एक पत्र लिखिए। तो बच्चों आप सभी को अपने जो लॉकडाउन लगा है उसके दौरान आपकी दिनचर्या कैसी है, आप सभी उसके लिए अपने एक मित्र को पत्र लिखें। तो देखिए बच्चों, आप सभी जिसको भेज रहे हैं उसका एड्रेस, उसका नाम और उसका पिन कोड यहाँ पे लिखेंगे। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को एक पत्र लिखना है। राजेश तुम कैसे हो, आशा है कि तुम अच्छे होंगे। हम सब भी यहाँ पर अच्छे हैं। जैसा कि तुम जानते हो महामारी के कारण लॉकडाउन चल रहा है। इस लॉकडाउन में मैं रोज़ाना सुबह तैयार होकर नाश्ता करने के बाद ऑनलाइन क्लास लेता हूँ। उसके बाद मैं कुछ समय के लिए घर पर ही खेलता हूँ। उसके बाद दिया गया कार्य करता हूँ तथा अपने माता-पिता के साथ घर के कार्य में मदद करवाता हूँ। तुम भी राजेश अपने दिनचर्या बताते हुए मुझे एक पत्र लिखना। आशा है लॉकडाउन के बाद तुम यहाँ आओगे। सभी बड़ों को प्रणाम, तुम्हारा दोस्त, और सभी अपना नाम यहाँ लिखेंगे, जैसे मैंने यहाँ लिखा केदार। अगला प्रश्न है, नीचे दिखाए गए टिकटों का ध्यानपूर्वक निरीक्षण कीजिए और पता कीजिए कि वे कब छपे थे, वे क्या दिखा रहे हैं, वे किस दिन को मना रहे हैं, मूल्य और उद्यम देश किस देश की कौन सा है। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों यहाँ हमें पहला है मूल्य बताना है, तो ये पंद्रह रुपये का है और ये दस पैसे का है, तो यहाँ लिखेंगे पंद्रह और दस पैसा। उद्गम देश कौन सा है? बच्चों, ये है भारत और ये है नेपाल। छपाई का वर्ष तो देखिए बच्चों, ये 2019 और ये 2001 तो यहाँ लिखेंगे 2019 और ये लिखेंगे 2001 ठीक है बच्चों, ये क्या दिखा रहे हैं? बच्चों, इसमें गांधी जी है और इस पे नेपाल का झंडा। ठीक है, वह किस दिन को मना रहे हैं? तो बच्चों देखिए, ये गांधी जयंती को मना रहे हैं, गांधी जयंती, और ये नेपाल का राष्ट्रीय झंडा दिवस। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न है, निम्न कथनों के लिए सही या गलत का निशान लगाइए। डाकघर में पत्रों पर मुहर लगाई जाती है, बिल्कुल सही। पुलिस थानों में पत्र क्रमबद्ध किए गए हैं, बिल्कुल गलत। पहाड़ी क्षेत्रों में भी पत्र वितरित नहीं किए जा सकते, बच्चों बिल्कुल गलत है, वहाँ पत्र वितरित किए जा सकते हैं। पुलिस वाला हमारे घर पर पत्र पहुँचाता है, बच्चों बिल्कुल गलत, बच्चों डाकिया हमारे घर पत्र पहुंचाता है। पिन भारतीय डाक कोड प्रणाली में एक छह अंकों का कोड है, बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है बच्चों, पत्र की यात्रा के चरणों का उनकी तस्वीरों के साथ मिलान करें। तो देखिए बच्चों, सबसे पहले हम पत्र लिखते हैं, ठीक है, पत्र लिखना, पोस्ट बॉक्स में पत्र पोस्ट करना, तो बच्चों ये हमारा दूसरा विकल्प है, इसमें हम पोस्ट बॉक्स में पोस्ट पत्र पोस्ट करते हैं। डाकिया घर पर डाकिया पत्र पेटी से ए पत्र एकत्र करता है। तो बच्चों देखिए ये इसका मिलान होगा, ये तीसरा होगा। अगला है डाकघर में पत्र को क्रमबद्ध और मुद्रांकित किया जाता है। ठीक है बच्चों, तो डाकघर में ये इस तरह से होगा। ट्रक, वैन, विमान और ट्रेन द्वारा पत्रों का परिवहन, इसका इससे मिलान होगा। डाकिया को जिस शहर में पत्रों को पहुंचाना है वहाँ के स्थानों के अनुसार छांटता है और फिर डाकिया पत्रों को हमारे घरों तक पहुंचाता है। तो इस तरह से बच्चों आप सभी इन चित्रों को इनके साथ मिलान करेंगे। अगला है बच्चों, कुछ उपयोग किए हुए डाक टिकटों को इकट्ठा कीजिए और यहाँ चिपकाइए। तो बच्चों जो काम में ले चुके हैं ले चुके हैं डाक टिकटों को, उनको आप सभी को यहाँ चिपकाना है।
अगला है बच्चों, एक लेटर बॉक्स यानी कि पत्र डालने के डिब्बे का चित्र बनाकर उसमें आप सभी को यहाँ रंग भरना है। अगला है बच्चों, स्वास्थ्य ही जीवन है, जीवन कौशल। स्वास्थ्य के बारे में एक विश्व प्रसिद्ध कहावत है, स्वास्थ्य अमूल्य धन है। एक स्वस्थ शरीर को शरीर की समग्र क्षमता के रूप में अच्छी तरह से कार्य करने के रूप में परिभाषित किया गया है। इसमें सभी व्यक्तियों का शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक और सामाजिक स्वास्थ्य शामिल है। जब कोई अच्छे स्वास्थ्य को बनाए रखता है तो वह खुशी की कुंजी खोलता है। अच्छा स्वास्थ्य कई कारकों पर निर्भर करता है, जैसे नियमित रूप से पानी पीना, स्वस्थ भोजन करना, व्यायाम करना, तनाव को कम करना और समय पर सोना। बच्चों, इन सभी चीज़ों से हम स्वस्थ रह सकते हैं, हमारे शरीर को हम स्वस्थ रख सकते हैं। ठीक है बच्चों, अगला है अच्छे स्वास्थ्य का अर्थ केवल शरीर में रोगों का अभाव न होकर एक शारीरिक, मानसिक, सामाजिक और आध्यात्मिक रूप से पूर्णतः स्वस्थ होना है। छात्रों के लिए गतिविधियाँ। गतिविधि पहली है बच्चों, अच्छे स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए ऐसे पांच पांच खाद्य पदार्थों की सूची बनाइए जिन्हें आपको खाना चाहिए और जिन्हें खाने से आपको बचना चाहिए। तो देखिए बच्चों, आप सभी को यहाँ बताना है कि ऐसे कौन-कौन से खाद्य पदार्थ है जो आपको खाना चाहिए और ऐसे कौन-कौन से खाद्य पदार्थ है जो आपको नहीं खाने चाहिए। तो बच्चों, खाना चाहिए क्या-क्या? आम, गाजर, मूली, फूल गोभी और संतरा। ये हमें सभी को खाना चाहिए। और क्या नहीं खाना चाहिए? तो देखिए बच्चों, पिज़्ज़ा, बर्गर, चाउमीन, पेटीज़ और चॉकलेट, ये सभी चीज़ें हमें नहीं खानी चाहिए। अगला है बच्चों गतिविधि दो, समय में परिवर्तन के साथ हमारे खाने की आदतों में भी बदलाव आया है। इस बदलाव के बारे में अपने दादा दादी या माता पिता के साथ चर्चा करें। तो देखिए बच्चों, समय के साथ साथ हमारे खाने की आदतों में क्या-क्या बदलाव आया है। तो बच्चों आप सभी लिखेंगे, पुराने समय में लोग हरी भरी सब्जियां व फल उगाकर खाते थे जो कि पौष्टिक होता था, लेकिन अब के लोग जंक फूड, तला भुना भोजन खाते हैं जो कि सेहत के लिए नुकसानदायक होता है। पुराने समय में लोग समय पर भोजन किया करते थे, जबकि आजकल के लोग अधिक भागदौड़ एवं कार्यों के कारण समय पर भोजन नहीं कर पाते हैं, जिसके जिसका उनके स्वास्थ्य पर गहरा प्रभाव पड़ता है। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को इसका उत्तर लिखना है। अगला है गतिविधि तीन, किसी भी व्यायाम या योगासन का प्रदर्शन करते हुए खुद का एक छोटा वीडियो बना और अपने कक्षा अध्यापक के साथ साझा करें। बच्चों, आप सभी को एक छोटा सा वीडियो बनाना है किसी भी व्यायाम या योगासन का प्रदर्शन करते हुए। अगला है संस्कार शाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जिस व्यक्ति ने कभी गलती नहीं की उसने कभी कुछ नया करने की कोशिश नहीं की। खाना पीना, अपने खाने में हरी सब्जियां शामिल करें जैसे घिया, फली, टिंडे आदि। गतिविधि, अपने घर के पौधों में पानी दीजिए। खेल, अपने परिवार के सदस्यों के साथ लूडो का खेल खेलें। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने चेहरे को बार बार, अपने हाथों को बार बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो आप सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को ज़रूर लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।